तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस Video में आपको ये बताने वाला हूँ, अगर आपके Switch बोर्ड में Regulator की जगह Switch लगा हुआ और जैसे ही पंखा चलाते हैं तो पंखा क्या तेज़ चलने लग जाता है, तो आप अपने Switch बोर्ड में Switch के जगह Regulator कैसे चेंज करेंगे जिससे कि आप अपने फ़ैन की स्पीड को कम कर सकें। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा फ़ैन अभी बंद है और यहाँ पर जो इसका जो कनेक्शन है यहाँ पर Switch से हो रखा है। जैसे हम Switch ऑन करते हैं तो हमारा जो फ़ैन है एकदम से तेज़ चलने लग जाता है। देखिए यहाँ पर जो हमारा फ़ैन है चलने लगा, इसकी स्पीड देखिए बहुत तेज़ है। तो यहाँ पर हम इस Switch बोर्ड में Regulator चेंज करके इसकी स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसके Switch को ऑफ कर दिया है। अब इसे चेंज कैसे करना है इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको ये देख लेना है जो आपका Switch बोर्ड है वो मॉड्यूलर है या फिर नॉर्मल Switch बोर्ड है। तो यहाँ पर जो Switch बोर्ड है वो मॉड्यूलर है और ये क्रैबट्री की है। तो अगर आपका जो Switch बोर्ड है वो मॉड्यूलर है तो आपको ये चेक कर लेना है जो इसकी कंपनी है किस कंपनी का ये Switch बोर्ड लगा, उसी के हिसाब से हमें Regulator परचेज़ करना है। तो यहाँ पर मैं इसे चेंज करने के लिए यहाँ पर Regulator लेता हूँ। ये जो Regulator है वो क्रैबट्री का ही है। आ, सब कंपनियों के क्या अलग अलग लॉक होते हैं Switch बोर्ड में, तो इसीलिए मैंने ये यहाँ पर क्रैबट्री का लिया जिससे ये प्रॉपरली फिक्स हो जाए इसमें। अब बात करते हैं अगर आपका Switch बोर्ड नॉर्मल है तो आप किसी भी कंपनी का Fan Regulator लेके लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें नट और बोल्ट टाइट करने वाला ऑप्शन होता है। बट यहाँ पर इसमें जो मॉड्यूलर Switch बोर्ड होता है उसमें लॉक वाला सिस्टम होता है। तो यहाँ पर हम Switch बोर्ड को खोल लेते हैं, उसके बाद हम इस, इसके Fan Regulator को चेंज करेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने Switch बोर्ड को खोल दिया है। तो चलिए सबसे पहले इसके कनेक्शन को समझते हैं। फ़ैन की जो दो वायर होती है, एक वायर जो होती है वो ऊपर सीलिंग में फ़ैन बॉक्स में कनेक्ट रहती है या फिर सॉकेट में कनेक्ट रहती है। सॉकेट में आपको ये ब्लैक वाली वायर दिखाई दे रही है, तो फ़ैन की जो एक ब्लैक वाली वायर है यहाँ पर इस सॉकेट में कनेक्ट हो रखी है, जो कि यहाँ पर डायरेक्ट कनेक्ट रहती है। और जो दूसरी फेस वाली वायर होती है वो यहाँ पर Switch के ऊपर कनेक्ट हो रखी है। जैसे हम Switch ऑन करेंगे हमारा जो फ़ैन है वो चलने लगेगा। जब भी आप Regulator चेंज करेंगे आपको क्या करना है, मेन एमसीबी बंद कर लेना है जिससे करंट ना लगे, क्योंकि यहाँ पर जो आपको नीचे कॉपर की वायर दिखाई दे रही है इसमें फेस सप्लाई आ रही होती है। तो चलिए हम यहाँ पर जो वायर इसमें कनेक्ट हो रखी है Switch के ऊपर टर्मिनल पर इसे निकाल देते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने फ़ैन के वायर को निकाल दिया है। अब हमें क्या करना है, इसी के नीचे आपको ये जो कॉपर वाली वायर दिखाई दे रही है जो कि सारे Switch से कनेक्ट हो रखी है, इसको भी निकाल देंगे। ध्यान रखना है एमसीबी बंद होनी चाहिए, इसमें सप्लाई आ रही होती है, करंट लग सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस वायर को निकाल दिया और इस प्लास की सहायता से इस वायर को यहाँ से काट देते हैं, क्योंकि हम हमें यहाँ पर इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैंने काट दिया है और यहाँ पर इसके वायर को थोड़ा सा मोड़ देते हैं ताकि यहाँ पर ये Regulator से कनेक्ट ना हो या टच ना हो। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो हमारा Switch लगा हुआ है इसको यहाँ से निकाल देते हैं जिससे हम इसमें Regulator फिक्स कर सकें। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप से इसे निकाल देना है। तो यहाँ पर देखिए टेस्टर की सहायता से मैंने इस Switch को यहाँ से निकाल दिया है और हमें क्या करना है, Regulator को देख लेना सीधा कौन सा है। देखिए यहाँ पर सीधा इस टाइप से, तो हमें इस टाइप से इसे फिक्स कर देना है, थोड़ा सा प्रेस करना है तो ये क्या होगा यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये फिक्स हो चुका है। अब हमें क्या करना है, Regulator की कोई सी भी एक वायर ले लेनी है और यहाँ पर जो फ़ैन का जो एक वायर था उसे कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस पीले वाले तार से रेगुलेटर के एक वायर को जोड़ दिया है। आप रेगुलेटर के किसी भी एक वायर को इस फ़ैन के वायर से जोड़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इन दोनों वायर को एक साथ जॉइंट कर दिया है और यहाँ पर टेप लगा दिया है। अब यहाँ पर फ़ैन का एक वायर कनेक्ट हो गया और यहाँ पर रेगुलेटर का एक वायर कनेक्ट हो चुका है। अब हमारा रेगुलेटर का एक वायर बचा है। अब बात करते हैं अगर आपके Switch बोर्ड में एक Switch खाली है तो आप इस वायर को Switch के ऊपर वायर टर्मिनल पर लगा सकते हैं। अगर आपके Switch बोर्ड में Switch खाली नहीं है तो आपको क्या करना है, इस वायर को Switch के नीचे वाले टर्मिनल पर लगाना है। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरीका बताता हूँ। अगर आपका, आपके Switch बोर्ड में Switch खाली है तो आपको क्या करना है, इस वायर को Switch के ऊपर वायर टर्मिनल पर लगाना है। इससे क्या होगा, जो सप्लाई है वो पहले हम Switch ऑन करेंगे तो सप्लाई हमारी रेगुलेटर में जाएगी, उसके बाद हमें रेगुलेटर से हमें इसको ऑन ऑफ करना। तो चलिए चेक करते हैं। यहाँ पर मैंने Switch को ऑन कर दिया, अब Fan Regulator को ऑन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक नंबर पर चला दिया है और जो हमारा फ़ैन है वो चलने लगा है। देखिए आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर, देखिए फ़ैन हमारा जो है वो अभी लो स्पीड में चल रहा है। अगर हम यहाँ पर स्पीड बढ़ाते हैं तो यहाँ पर जो इसकी स्पीड है बढ़ जाएगी। देखिए रेगुलेटर को दो नंबर पे कर दिया और फ़ैन की स्पीड है वो बढ़ गई है। इसी तरह हम इसमें तीन नंबर पे चेक करते हैं और यहाँ पर चार नंबर पे करके चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा फ़ैन है काफ़ी तेज़ चल रहा है। तो इस टाइप से आप अपने Fan Regulator को लगा के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आपके Switch बोर्ड में कोई भी Switch खाली नहीं है तो आपको इस वायर को क्या करना है, Switch के नीचे वाले टर्मिनल पर लगाना है। तो यहाँ से हम इस वायर को निकाल देते हैं। आपको यहाँ पर तीन Switch दिखाई दे रहे हैं, आप तीनों में से किसी भी Switch के नीचे वाले टर्मिनल पर लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तीनों में फेज सप्लाई आ रही है इस वायर के थ्रू जो इसमें कनेक्ट हो रखा है, जो कॉपर का वायर आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मैं इस वाले Switch में कनेक्ट कर देता हूँ जो पहला वाला आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर मैंने इस वायर को Switch के नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया। इससे क्या है, फेज सप्लाई रेगुलेटर को मिल जाएगी और जैसे हम रेगुलेटर को ऑन करेंगे तो फेज सप्लाई क्या है यहाँ पर फ़ैन को मिल जाएगी और हमारा फ़ैन चलने लगेगा। और न्यूट्रल वाली वायर तो पहले से कनेक्ट हो रखी है, ब्लैक वाली वायर सॉकेट के टर्मिनल पे। तो यहाँ पर हमें Switch की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो Fan Regulator है वो डायरेक्ट कनेक्ट हो रखा है। और यहाँ पर जैसे मैंने इसे दो नंबर पे किया, हमारा जो फ़ैन है वो चलने लगा है। देखिए यहाँ पर आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी तरह हम चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको चार नंबर पे एक बार चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने चार नंबर पर कर दिया, देखिए हमारा जो फ़ैन है वो काफ़ी तेज़ चल रहा है। तो दोस्तों इस टाइप से आप भी अपने Fan Regulator कनेक्शन कर सकते हैं Switch को हटा के। अगर फिर भी आपको कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ रही है या चेंज करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये Video पसंद आई तो प्लीज़ इस Video को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना। इस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे मेरी नई Video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Video में।